2024 का सेकंड आईपीओ आ रहा है एक ऐसी कंपनी की तरफ से जो आईपीओ लाने की कोशिश भी कर रही है second time. What a coincidence. इन्होंने 2021 में पहली बार ट्राई किया था आईपीओ लाने का, पर मार्केट सिचुएशन और स्ट्रैटेजिक कारणों की वजह से ये आईपीओ को अपने कैरी थ्रू नहीं कर पाए थे। और अब 2024 का सेकंड मेन लाइन आईपीओ लेके आ रहे हैं Medi assist healthcare services limited. इस आईपीओ के रिलेटेड जितना भी आपको पता होना चाहिए सारे के सारे पॉइंटर्स को हम स्टडी करेंगे आज के सिंगल वीडियो में। साथ ही जितने भी आईपीओ के इन्वेस्टर्स होते हैं उनके दिमाग में हमेशा एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम चलती है, वो क्या प्रॉब्लम है और उसका सॉल्यूशन क्या है वो भी मिल जाएगा आपको आज के इस वीडियो में। चलिए शुरू करते हैं। अगर हम कंपनी के एकदम बेसिक पॉइंट्स की बात करें तो 2002 में कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई थी। देखिए कंपनी का जो कंप्लीट सेगमेंट है, जिस सेगमेंट में कंपनी काम करती है उस सेगमेंट का इनिशिएशन ही हुआ था 2002 में, और ये company one of the initiator company थी कंप्लीट सेगमेंट में। ये कंपनी का मेन काम होता है टीपीए का, थर्ड पार्टी एडमिनिस्ट्रेटर। देखिए जितनी भी इंश्योरेंस कंपनी होती है उनके लिए ये टीपीए का काम करती है, मतलब इंश्योरेंस कंपनी, हॉस्पिटल्स के नेटवर्क एंड फाइनली जो हमारे सामने आते हैं, हमारे से लोग जो इंश्योरेंस बाय करते हैं, इन तीनों लोगों के बीच की ये चैनल प्रोवाइड करती है एंड प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेशन प्रोवाइड करती है इंश्योरेंस कंपनी को। तो कोई भी टीपीए पैसा कमाता कैसे है? देखिए जो भी आप इंश्योरेंस प्रीमियम पे करते हैं उनमें से एक पोर्शन, रफली ये पोर्शन वेरी करता है 3.5% से लेके 5% के बीच का, जो इंश्योरेंस कंपनी पे करती है इन टीपीएस को, और यही इनका रेवेन्यू मॉडल होता है। ये प्रीमियम चार्ज कहां से होता है? ऑब्वियसली डायरेक्टली इनडायरेक्टली तो कस्टमर से चार्ज होगा, पर सपोज करते हैं आपने 100 रुपए का प्रीमियम पे किया इंश्योरेंस कंपनी को, उनमें से 3.5% से लेके 5% तक का पोर्शन सीधा टीपीए को चले जाता है, जो प्रॉपरली आपको मैनेजमेंट करती है। जिस समय आप क्लेम फाइल करते हैं तो आप डायरेक्टली इनडायरेक्टली जितना भी प्रोसेस होता है क्लेम सेटलमेंट से लेके क्लेम फाइलिंग तक का, सब कुछ आप प्रॉपरली एग्जीक्यूट करते हो with the help of TPA. आप कोई डायरेक्टली इंश्योरेंस कंपनी तक नहीं जाते हो। आई होप इतने एक्सप्लेनेशन से आप कंप्लीट बिजनेस मॉडल समझ गए होंगे। आईपीओ ओपन होने वाला है फिफ्टींथ ऑफ जैन को और क्लोज होगा सेवनटीन्थ को। लिस्टिंग एक्सपेक्टेड है 3 से 4 दिन में क्लोजिंग की डेट से। टोटल अगर हम लॉट साइज की बात करें तो रिटेल में आपको 35 शेयर्स में एक लॉट हो जाएगा, 14,630 रुपीस का एक बास्केट बनेगा। एचएनआई स्मॉल कैटेगरी में अप्लाई करने के लिए आपको 14 लॉट्स में यानी कि 490 शेयर्स में अप्लाई करना पड़ेगा and HNI big category में आपको 69 शेयर्स यानी कि 2415 शेयर्स के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। जिस साइज का ये आईपीओ है, टोटल आईपीओ का साइज है 1171 करोड़। जिस साइज का ये आईपीओ है उस साइज के आईपीओ को कंसिडर करें और प्रेजेंट जितना एंथुसियाज्म हो रखा है आईपीओ इन्वेस्टर्स के बीच में, यहां पे हर एक कैटेगरी में एक बास्केट से ज्यादा अप्लाई करने का कोई यूज नहीं होने वाला क्योंकि ओवर सब्सक्रिप्शन के चांसेस बने हुए हैं। प्रमोटर की होल्डिंग आईपीओ से पहले है 67.55% और आईपीओ के बाद होने वाली है 45.75%। 50% है क्यूआईबी, 35% है रिटेल एंड 15% होने वाला है एचएनआई कोटा। पूरा का पूरा ये इशू होने वाला है ऑफर फॉर सेल, जो one of the negative point and important negative point हो जाता है इस कंप्लीट आईपीओ की स्टडी का।
अब इससे पहले कि हम आगे जाए और फाइनेंशियल्स, वैल्यूएशन और ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करें, आप सभी की एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम को हम सॉल्व कर देते हैं। एज ए रिटेल इन्वेस्टर जो आईपीओ में इन्वेस्ट करता है, सबसे बड़ा इशू हमारे सामने आता है फंड्स का। कई बार ऐसा होता है कि एक अच्छे आईपीओ में अपने हर एक फैमिली मेंबर के नाम से अप्लाई करने के लिए हमारे पास फंड्स नहीं होते, या फिर एक ही समय पे मल्टीपल अच्छे आईपीओ हमारे सामने आ जाते हैं। तो इस फंड्स के इश्यू का सॉल्यूशन मैं आपको एक हैक के थ्रू देने वाला हूं, जिस हैक का नाम है वॉल्ट मनी का लोन अगेंस्ट mutual funds. यहां पे आप अपने mutual funds को लीन पे रख के उसके अगेंस्ट पे लोन की फैसिलिटी ले सकते हो। सबसे बेस्ट पार्ट ये है कि यहां पे आपकी इंटरेस्ट रेट भी काफी रीजनेबल होती है, 10.49% आपको रिड्यूसिंग बैलेंस पे लगता जाता है। ये एक ओवरड्राफ्ट लोन की फैसिलिटी है। आपको मैं एक एग्जांपल से समझाने की कोशिश करता हूं जो आपके लिए बेटर होगा। सपोज करते हैं मुझे एक लाख रुपए की रिक्वायरमेंट है, जिसके अगेंस्ट में मैंने अपने mutual funds दिए और एक लाख रुपए का लोन ले लिया है। अगर मुझे 10.49% का इंटरेस्ट रेट लगता है चार दिनों के लिए मैक्सिमम, देखिए अभी आज के दिन क्या होता है, यूजुअली तीन से चार दिन में आपका आईपीओ लिस्ट ही हो जाता है। वर्स्ट के सिनेरियो हम मानते हैं कि आपको चार दिन पैसे की रिक्वायरमेंट हुई तो आपको टोटल इंटरेस्ट लगेगा एक सौ पंद्रह रुपए का। जिस समय आप पहली बार लोन लोगे उस समय आपको nine ninety nine rupees plus GST भी लगेगा, जो टोटल कॉस्ट आ जाती है इलेवन हंड्रेड सेवेंटी एट रुपीज। अगर मैं इस टोटल बोरोइंग कॉस्ट को टोटल कर दूं तो ट्वेल्व हंड्रेड नाइंटी थ्री रुपीज आपका लगेगा पहली बार, और सेकंड बार से जब भी आप लोगे आपको कोई भी प्रोसेसिंग फीस नहीं लगेगी। प्रोसेसिंग फीस सिर्फ और सिर्फ पहली बार आपके लोन को प्रोसेस करने के लिए लगती है, सेकंड टाइम से आपको कोई भी प्रोसेसिंग फीस नहीं लगेगी। तो सेकंड टाइम से तो आपको अगर चार दिन के लिए आप एक लाख रुपए लोन पे लोगे तो सिर्फ मात्र एक सौ पंद्रह रुपए लगेंगे और आपके फंड्स का मैनेजमेंट आराम से हो जाएगा किसी भी आईपीओ में अप्लाई करने के लिए। वॉल्ट मनी की बात मैं यहां पे इसलिए कर रहा हूं क्योंकि यहां पे आपको इंटरेस्ट डेली बेसिस पे लगता है। आप जिस समय चाहो, क्योंकि एक ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी है, आप अपने पैसे को वापस कर सकते हो और वॉल्ट मनी पे आपको लोन अगेंस्ट mutual fund की फैसिलिटी पे जीरो फोरक्लोजर चार्जेस लगते हैं। तो इस कंप्लीट सिचुएशन का आपके सामने दो फायदा होता है। पहला, जो आपका mutual fund, जो आपका एसेट है वो प्रॉपरली इन्वेस्टेड रहता है, उसे आपको रिडीम करने की जरूरत नहीं होती। प्लस उसी इन्वेस्टमेंट के बेसिस पे आप लोन ले लेते हो चार दिनों के लिए और एक आईपीओ इन्वेस्टर बन के आईपीओ का भी फायदा उठा सकते हो। अगर आप अपनी लोन अगेंस्ट mutual fund की एलिजिबिलिटी को फ्री में चेक करना चाहते हो, एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट, पंद्रह सेकंड के अंदर अंदर, तो डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में आपको लिंक वॉल्ट मनी का मिल जाएगा, आप जाके इमीडिएटली चेक कर सकते हो। प्लस अगर आप अपनी क्रेडिट लाइन यूज करते हो, एक बहुत स्पेशल ऑफर है, बहुत लिमिटेड समय के लिए और लिमिटेड यूजर्स के लिए, अगर आप अपनी क्रेडिट लाइन ओपन करते हो तो टू फिफ्टी रुपीज का आपको कैशबैक मिल जाएगा। इस कैशबैक के लिए लिटरली मुझे कंपनी से फाइट करनी पड़ी, उसके बाद मुझे ये कैशबैक मिला है। ये कैशबैक आपको तभी मिलेगा जब आप नीचे दिए गए लिंक को यूज करोगे और अपनी क्रेडिट लाइन को ओपन करते हो। यहां पे आपको लोन लेने की जरूरत नहीं है। इवन अगर आपने सिर्फ क्रेडिट लाइन प्रॉपर्ली ओपन कर ली तब भी आपको ये कैशबैक के लिए आप एलिजिबल हो जाओगे। टू फिफ्टी रुपीज का एक यूजर के नाम पे आपको कैशबैक मिल सकता है। ये कैशबैक का ऑफर कुछ लिमिटेड समय के लिए, लिमिटेड यूजर्स के लिए, तो सबसे पहले यूज करना मत भूलिएगा।
अब हम चलते हैं वापस से अपने आईपीओ के डिस्कशन के ऊपर। अगर हम टोटल एसेट्स की बात करें तो 2021 में 545 करोड़ से जो बढ़ते बढ़ते 800 करोड़ के ऊपर पहुंच गए, अच्छी ग्रोथ रेट है। रेवेन्यू की बात करें तो पिछले साल से इस साल के कंपैरिजन में 25.95% की आपको ग्रोथ रेट मिल रही है। 518 करोड़ के रेवेन्यू हो गए, अच्छी रेट है, कोई दिक्कत नहीं है रेट में। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स भी 15.3% से बढ़ा है, 64 करोड़ से बढ़ते बढ़ते 74 करोड़ पे पहुंच गया है। रिजर्व्स एंड सरप्लस भी कंपनी के पास सफिशिएंट अवेलेबल है। तो एज सच अगर आप फाइनेंशियल्स को देखोगे अच्छे है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 24.95% का है, रिटर्न ऑन नेटवर्थ 19.63% का है। अगर हम ईपीएस की बात करते हैं तो आईपीओ से पहले ईपीएस रहती है 10.75 की और आईपीओ के बाद यहां पे ईपीएस हो जाती है 6.53 की, जो थोड़ी सी कम हो जाती है। और पी रेशियो जो इस कंप्लीट आईपीओ का एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आईपीओ का अगर प्राइस बैंड की बात करें तो 397 से लेके 418 रुपीस का प्राइस बैंड है। कट ऑफ प्राइस पे अप्लाई करना पड़ेगा रिटेल कैटेगरी के लिए और एचएनआई कैटेगरी में आपको 418 रुपीस के प्राइस को टाइप करना पड़ेगा, पंच करना पड़ेगा। अगर हम यहाँ पे पी रेशियो की बात करते हैं तो आईपीओ से पहले पी रेशियो है 38.87 का और आईपीओ के बाद यहाँ पे पी रेशियो हो जाएगा 64 का, थोड़ा सा महंगा है। यहां पे अगर हमें थोड़ा सा स्कोप मिलता तो ये आईपीओ बहुत अट्रैक्टिव हो सकता था, क्योंकि सेगमेंट ऐसा है हेल्थ केयर से रिलेटेड जो आने वाले समय में इंडिया में अवेयरनेस बढ़ती जाएगी, इनका बिजनेस बढ़ेगा, पर वैल्यूएशन यहां पे काफी रिस्क डिमांड करी हुई है, ये आपको पता होना चाहिए। एज पर सोर्सेस अगर हम फाइनली ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करते हैं तो ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है 81 रुपीस का, 418 रुपीस का है आईपीओ प्राइस, 81 रुपीस का ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है, यानी कि एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस आ रही है 499 रुपीस के आसपास की, 20% के आसपास का ये लिस्टिंग इनकी एक्सपेक्टेशंस हो जाती है as per sources in grey market premium. Subject to allotment, अगर आपको अलॉटमेंट मिल जाता है तो ग्रे मार्केट प्रीमियम में रिटेल कैटेगरी में आपको 2200 रुपीस के प्रॉफिट होने की एक्सपेक्टेशंस है और एचएनआई कैटेगरी में 30,800 रुपीस के प्रॉफिट होने की एक्सपेक्टेशंस बनी हुई है। इससे पहले कि मैं इस आईपीओ को कंक्लूड करूं, फाइनल पॉइंट पे ले जाऊं, एक इंपॉर्टेंट Disclaimer आ रहा है कंपनी की तरफ से जो मुझे आपको बताना जरूरी है। अगर हम पहले छह महीने की बात करते हैं 2024 की, तो यहां पे आपको टॉप लाइन पे और बॉटम लाइन पे एक हिट मिल रहा है और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स थोड़ा सा एक छोटा फिगर दिख रहा है, कम फिगर दिख रहा है। कंपनी का यह कहना है कि इन्होंने एमोर्टाइजेशन और डेप्रिसिएशन के बड़े फिगर्स को यहां पे ले लिया है, जिसकी वजह से इनका प्रॉफिट आफ्टर टैक्स इंपैक्ट हुआ है। एंड कंपनी ये एक्सपेक्ट कर रही है कि अभी जो आपको वैल्यूएशन ज्यादा दिख रहा है, एक बार जब लिस्ट हो जाएगा और वापस से इनकी प्रॉफिटेबिलिटी बूस्ट होगी, क्योंकि ये सिर्फ एक अकाउंटिंग एंट्री की वजह से प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कम हुआ है, सारी चीजें ठीक हो जाएगी। अब आपको इस कंपनी के मैनेजमेंट वाले कॉल पे कितना विश्वास करना है और कितनी एक्सपेक्टेशंस पे काम करनी है वो आपके ऊपर होता है। अगर मेरे पर्सनल माइंडसेट की बात करी जाए तो एक ओके ओके आईपीओ है, मैं बहुत अमेजिंग आईपीओ नहीं बोलूंगा, बहुत खराब नहीं बोलूंगा। वैल्यूएशन थोड़ी सी रिच होने के कारण ये एवरेज आईपीओ है।
जिसका पर्सनली मैं डिसीजन बनाऊंगा ये देखते हुए कि किस तरीके का रिस्पॉन्स आ रहा है एचएनआई कैटेगरी में। अगर एचएनआई स्मॉल की कैटेगरी 10 गुना और एचएनआई बिग की कैटेगरी 12-13 गुना तक यहां पे बढ़ जाती है, तब इस आईपीओ में हो सकता है कि आने वाले समय में ग्रे मार्केट प्रीमियम में हमें बूस्ट भी मिले। और अगर मार्केट में फॉर एग्जांपल निफ्टी 21,300 या 400 के लेवल को तोड़ के नीचे की साइड चल जाता है किसी भी कारण से, तो इस आईपीओ में दिक्कत भी आ सकती है। तो थोड़े से इफ एंड बट के साथ सब्सक्रिप्शन देखते हुए मैं अपना डिसीजन बनाऊंगा। आपको इस कंप्लीट स्टडी में कैसा लगा ये आईपीओ मुझे कमेंट करके बता देना। और अगर अभी तक आपने वोल्ट मनी को यूज नहीं किया है, कंसिडर नहीं किया है, एटलीस्ट अपनी कितनी एलिजिबिलिटी है उसे फ्री ऑफ कॉस्ट चेक करने के लिए डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट पे आपको लिंक मिल जाएगा। Happy learning and I will see you very soon.